Hi friends, welcome to our channel MMTM food and blogs को। मैं आज आपके लिए एक रेसिपी वीडियो लेके आई हूँ, वो भी पत्ता गोभी से मैं बना के दिखाऊंगी। अब तो बहुत बार पत्ता गोभी की रेसिपी, बहुत सारी रेसिपी बनाए होंगे और खाए भी होंगे, लेकिन मैं आज आपके लिए इस तरह के एक रेसिपी लेके आई हूँ जो देखते ही आप बनाना चाहेंगे। ये इतना टेस्टी और लाजवाब बन के तैयार होगा। रेसिपी को जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखो। अच्छा लगे तो लाइक करो, आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर भी करो। जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब के पास जो बेल आइकन है उसको दबाना मत भूलिए, ताकि हम जो आगे जो भी वीडियो पोस्ट करेंगे सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और एक लाइक ज़रूर कीजिए ताकि हमें आगे इस तरह से वीडियो आपके लिए लेके आ पाएंगे। देख सकते हैं, देख के ही जान गए होंगे, ये है पत्ता गोभी की कोफ्ते की रेसिपी। देख सकते हैं कितना प्यारा बन के तैयार हुआ है हमारा, वो भी आसानी से। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो रेसिपी को जानने के लिए वीडियो को पूरा देखो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल में कुछ पत्ता गोभी ले ली हूँ। मैं इसको अच्छे से धो के साफ कर ली हूँ और इस तरह से छोटे-छोटे पीस में कट कर ली हूँ। देख सकते हैं मैं अभी इसमें कॉर्नफ्लोर डालूंगी। मैं यहाँ पे चार टीस्पून स्पून से कॉर्नफ्लोर ले ली हूँ। मैं अभी इसमें बेसन डालूंगी, बड़ी स्पून में एक टीस्पून और हाफ टी स्पून, यानी कि मैं यहाँ पे चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और डेढ़ टीस्पून बड़ी स्पून में बेसन ले ली हूँ। अभी मैं इसमें डालूंगी कटा हुआ ग्रीन चिली। देख सकते हैं छोटे-छोटे पीस में यहाँ कट कर ली हूँ और डाल दी हूँ। अभी मैं इसमें कुछ सूखा मसाला डाल देती हूँ। यहाँ पे छोटी टीस्पून में मैं थोड़ी सी हल्दी डाली हूँ। अभी मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, छोटी टीस्पून में एक टीस्पून। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ पे अभी नमक नहीं डाल रही हूँ, नमक मैं लास्ट में डालूँगी। नमक डालने से क्या होगा, पत्ता गोभी से पानी निकल आएगा, इसीलिए जब भी फ्राई करना है तभी मैं नमक डालूँगी, पहले नहीं डालूँगी। अभी इसको अच्छे से मिला लेते हैं। मैं भूल गई थी, अभी मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ, छोटी टीस्पून में एक टीस्पून लगभग। आप बीच में ही डाल सकते हैं, लेकिन मैं पहले भूल गई थी, इसीलिए मैं मिक्स करने के बाद मुझे याद आया, फिर मैं डाली हूँ। नहीं तो आप हल्दी और लाल मिर्च के मिलाने के समय ही आप डाल सकते हैं। अभी इसको एक बार अच्छे से मिला लेते हैं।
मैं इसको अच्छे से मिला के साइड में रख लेती हूँ और बाकी जो प्रोसेस है वो कर लेती हूँ। उसको साइड कर ली हूँ और गैस पर एक कढ़ाई ले ली हूँ। सबसे पहले हम गैस को ऑन कर लेते हैं। मैं अभी गैस को ऑन कर चुकी हूँ। अभी इसमें मैं तेल डालूँगी फ्राई करने के लिए, तो इसीलिए मैं थोड़ी सी ज़्यादा ही तेल डालूँगी क्योंकि छूंक देने में थोड़ा सा कम तेल लगता है और फ्राई करने में थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल लगेगा, इसीलिए आपको जितना तेल लेना है आप ले सकते हैं। यहाँ तेल डाल रही हूँ। अभी मैं इसमें तेल डाल चुकी हूँ और तेल को गर्म होने के लिए छोड़ेंगे। तब तक हम मैरिनेट के तरफ जाते हैं। मैं अभी इसमें नमक डालूँगी। मैं पहले इसमें नमक नहीं डाली थी, इसीलिए अभी फ्राई करना है। तेल गरम तो जब तक हो रहा है मैं इसमें नमक डाल दी हूँ। अभी इसको अच्छे से मिला दूँगी। आप मिलाते समय आपको थोड़ा ज़्यादा सूखा लग रहा है, पानी नहीं निकल रहा है तो आप थोड़ी सी पानी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन देख के पानी का यूज़ करना है, नहीं तो ज़्यादा पानी हो जाएगा बेटर तो अच्छे से गोल नहीं हो पाएगा। फ्राई करने के लिए जो डालते हैं पकौड़ी जैसा नहीं बनेगा, इसीलिए। अभी हमारा तेल भी गर्म हो चुका है और मैरिनेट भी हमारा रेडी है, देख सकते हैं। अभी इसको हम फ्राई करने के लिए डालेंगे। मैं इसको हाथ में ऐसे राउंड राउंड करके डाल रही हूँ, नहीं तो आप पहले से ही बना के डाल सकते हैं। मैं अभी इसमें कम ही डालूँगी क्योंकि ये फर्स्ट ट्रिप है, इसीलिए टूट जाएगा, अच्छा नहीं बनेगा तो ख़राब हो जाएगा तेल, इसीलिए मैं ज़्यादा नहीं डाली हूँ, चार ही डाली हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अभी इसको दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। देख सकते हैं अभी थोड़ा थोड़ा नीचे होने लगा है, इसीलिए मैं पलटाने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन धीरे धीरे ही पलटाना है, नहीं तो टूट जाएगा। पीछे अच्छे से अच्छे से पक जाएगा तो पलटने में कोई तकलीफ़ नहीं होगी, टूटेगा भी नहीं, इसीलिए थोड़ा सा संभल के ही पलटाना पड़ेगा। देख सकते हैं ये दोनों अच्छे से पक चुकी है। इस तरह से और दो को भी मैं पलटा दूंगी। अभी इसको भी पलटा दी हूँ, देख सकते हैं इस तरह से पलटा दी हूँ। इस तरह से पीछे भी गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। देख सकते हैं अभी अच्छे से पक चुकी है दोनों तरफ से। अभी इसको प्लेट में निकाल लेते हैं।
मैं इस तरह से सारी निकाल दी हूँ। बाकी जो बचा है इस तरह से मैं सारी कर लूँगी। देख सकते हैं बाकी जो बचा था मैं इस तरह से सारी कर ली हूँ। अभी निकाल रही हूँ, निकाल ली हूँ सारी, हो गया है। ग्राइंडर का जार ली हूँ छोटे वाला। अभी मैं इस में टमाटर, कुछ मीडियम साइज़ का टमाटर को इस तरह से छोटा छोटा पीस में कट कर ली हूँ। ये सब ग्राइंडर के जार में डाल दूँगी। कुछ हरी मिर्च मैं इस तरह से बीच में कट कर ली हूँ। कुछ अदरक का टुकड़ा ले ली हूँ अच्छे से धो के साफ करके। अभी इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे ग्राइंडिंग करके। मैं अभी ग्राइंडिंग कर ली हूँ, देख सकते हैं ग्राइंडिंग हो चुका है ये अच्छे से। मैं गैस पर फिर से वो कढ़ाई ले ली हूँ, सारे तेल निकाल दी हूँ। अभी मैं इसमें अभी थोड़ा सा तेल डाल दूँगी फिर से। यहाँ पे थोड़ी सी तेल डालूँगी क्योंकि पत्ता गोभी फ्राई किया हुआ है, ज़्यादा तेल अच्छा नहीं लगेगा इसीलिए। अभी तेल गर्म हो चुका है, जीरा डाल रही हूँ मैं अभी यहाँ। अभी मैं इसमें थोड़ी सी हींग डालूँगी। हींग डालने से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है। अभी इसमें ग्राइंडिंग किया हुआ पेस्ट डाल देंगे। जो टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट था मैं यहाँ डाल दी हूँ। अभी इसको एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। अभी मैं इसमें कुछ सूखा मसाला डाल देती हूँ। अभी मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी का पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। मैं यहाँ पे हरी मिर्च की यूज़ की हूँ इसीलिए थोड़ी सी ही डाली हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अभी मैं इसमें डालूँगी धनिया पाउडर। मैं यहाँ पे छोटे टीस्पून में एक टीस्पून डाल रही हूँ। मैं इसमें कुछ छोटी टीस्पून में थोड़ी सी जीरा पाउडर डाल रही हूँ इस टीस्पून में। मैं इसमें डालूँगी नमक। यहाँ पे मैं छोटी टीस्पून में एक टीस्पून नमक डाली हूँ क्योंकि पत्ता गोभी में फ्राई करते समय भी नमक डाली हूँ, इसीलिए देख के ही डालना है, नहीं तो नमक ज़्यादा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अभी इसको अच्छे से मिला लेते हैं। अभी अच्छे से मिल चुकी है। अभी मैं इसमें कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ, तोड़ के थोड़ा सा क्रश करके। ये डालने से स्मेल और टेस्ट दोनों ही अच्छा आएगा इसमें। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे एक बार। मैं अभी इसमें ग्राइंडर के जार में जो बचा था उसमें पानी डाल के यहाँ डाल दूँगी और इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि मैं इसमें सूखा मसाला और अदरक टमाटर कच्चा मैं ग्राइंडिंग करके डाली हूँ, इसीलिए दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनने के लिए छोड़ दूँगी। अभी दो से तीन मिनट हो चुका है, देख सकते हैं अभी इसमें उबाल भी आने लगा है, ये अच्छे से पक चुकी है। अभी इसमें मैं जो फ्राई किया हुआ पत्ता गोभी सब डाल दूँगी।
आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नहीं तो चावल के साथ भी खा सकते हैं। आप सूखा चाहे भी रख सकते हैं, नहीं तो पानी भी थोड़ा सा ज़्यादा रख सकते हैं। इसको हम एक मिनट के लिए ही पकाएंगे क्योंकि पत्ता गोभी बहुत सॉफ्ट हो जाएगा, इसीलिए मैं इसको एक बार अच्छे से मिला दूंगी। इसमें लास्ट में थोड़ी सी गरम मसाला डाल रही हूँ, पूरा कम डाल रही हूँ। लास्ट में डालने से स्मेल और टेस्ट दोनों अच्छा आता है, नहीं तो आप हल्दी सब डालते समय आप डाल सकते हैं। अभी इसको एक बार अच्छे से मिला लेती हूँ। अभी मैं इसको अच्छे से मिला चुकी हूँ। इसको कवर करके एक मिनट के लिए पका लूँगी। अभी एक मिनट हो चुकी है, यह हमारी रेडी हो चुकी है पत्ता गोभी कोफ्ते। अभी इसको हम फटाफट प्लेट में सर्व कर लेते हैं। देख सकते हैं मैं अभी इसको प्लेट में सर्व कर चुकी हूँ। ये कितना लाजवाब और प्यारा बन के रेडी हो गया है हमारी पत्ता गोभी की कोफ्ते की रेसिपी। आज की हमारी रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। एक लाइक ज़रूर कीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.